हमारे यूट्यूब चानल में आप सभी का स्वागत है फ्रीडम फ्रम हॉस्पिटल डॉक्टर धर्बेश की एक नायाब देन है जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बिमारी से निजात पाले अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर धर्बेश के बताए नुस्कों से लाब उठाना चाहते हैं स्वस्थ और सेहत मंद रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाए दोस्तों मैं डॉक्टर दर्बेश आप सब का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल फ्रीडम फ्रम हस्पिटाल दोस्तों एक चीज़ याद रखें जिवन में अगर आप नेचुराल तरीके से अलग अलग जो प्रयोग में बताता हूँ उसे अप्लाई करते हुए जिवन बेतित करोगे तो दोई से डेफिनाइटली दोस्तों दूर रहोगे खास करके जो हमारी सुभा सामे का आदत बनी हुई है फिर डॉक्टर हमें बताते हैं आपको लेना ही पड़ेगा यह आदत कहीं न कहीं हमें आगे चलके बड़ी मुसिबत में डाल सकता है मगर जब तक आपको सेट्रिचूट नहीं मिला है जब तक आपको अल्टरनेटीब थेरापी प्रपर काम करते हुए नहीं दिखा है तब तक आप दवाई कैसे छोड़ सकते हुए इसलिए जो टाइम टेस्टेट प्रयोग है वो आपको मैं बताता हूँ ऐसे हजारों टिप्स में अपनी किताब माई हेल्थ इन माई हैंड में दे रखा हूँ इसे भी आप अपने जीवन में इस्तेमाल कर सकते हूँ एक्टी प्रेशर रोजाना सुभा साम अपने के लिए अप्लाई करके फिट रह सकते हूँ और अपने परिवार को भी दोस्तों सेहत बंद रख सकते हूँ आज का जो खास टॉपिक है दोस्तों वो है कि जो गर्मी का समय है इसमें अगर आपको जोड़ों में दर्द हो रहा है अगर आप बार बार आइस वाटर ले लेते हो याने फ्रीज का पानी लेते हो यह आपके लिए दोस्तों बहुत घातक है और यह दर्द भी दोस्तों बढ़ाता है इसलिए जिनें भी दर्द हो रहा है पहला सबक यह है कि हम किसी भी किमत में फ्रीज में रखावा कोई भी चीज सीधे नहीं इस्तेमाल करेंगे चाहे आप फ्रूट रखे हो उसे भी लाके रूम टेंपरेचर में इस्तेमाल करें पानी आप बाहर का ही जो फिल्टर वाटर वो पीए फ्रीज में रखावा बटल का इस्तेमाल ना करें अगर है तो फिर उसको रोम टेंपरेचर मिलें, किसी भी दरीके का कोल ड्रिंग्स, आइसक्रीम ये सब जितना हम आप होईट कर सकें उतना दोस्तों अच्छा है, और एक बाद आपको कहे रखों कि कोई भी आप exercise करते हो, बहुत जादा exhausted होके ना करें, धीरे धीरे छोटी छ अगर आप सुरू करते हो जैसे पपन मुक्तासन हो गया, अर्ध सरबांगसन हो गया या सरबांगसन हो गया, इस सब छोटे-छोटे चीजें आप एड़ कर सकते हो। जिन्ने जॉइंट पेन रहती है, वो कभी भी क्रस लेक करके ना बेटने यानि पदमासन हो गया ना करें साथ साथ दोस्तों दो बढ़िया चीज़ आज आपको मैं बताऊंगा जिसका इस्तिमाल करके आप बिल्कुल फिट रह सकते एक धनिया का प्रयोग रात में आप दो चम्मच धनिया अच्छे से धुला हुआ हो और फिर उसको एक ग्लास पानी डालके कांच के बर्तन में रखे सुभा उससे अच्छे से दोस्तों उबालो जब यह अच्छे से उबल जाए तो उसको फिर थोड़ा से गुनगुने हालत में चाहे तो आप थोड़ा सायद मिलाएं, चाहे आप थोड़ा गूड मिलाएं, अगर आपको कुछ भी नहीं मिलाना पसंद है, तो आप सीधे उसको चाय के तरह पी सकते हैं. धनिया का पानी अगर रोजा ना इंसान पीता है तो सरीर में कैलसियम, पटासियम, मैगनेशियम की दोस्तों कमी कभी नहीं होती है। जो लोग एनिमिक हैं, जीने हमेजा जुड़ों में दर्द रहता है, मान स्पेसियों में जीने दर्द रहती है, ठकान रहती है। किसी भी तरीके से आप दिन भर दर्थ के मारे दवाई खाते रहते हो तो धनिया का पानी जरूर इस्तमाल करो सुबा सुबा ले नहीं है खाली पेट दिन में एक बार कम से कम अब ये इस्तमाल कर लीजिए एक कॉप होनी चाहिए कम से कम दूसरा फर्मुला उसमें दोस्तों जोड रहा हूं सुगर की जिने समस्या है आप जब धनिया का पानी बना रहे हो यानि उबाल रहे हो उसमें दो चुटकी दालचिनी का पाuseडर दोस्तों उसमें डाल ले या फिर छोटा सा टुकड़ा आदेंस से कम दालचिनी का टुकड़ा को आप डाल के भी उबाल सकते मंगर सबसे बढ़िया होता है दन्या का पानी जब उबलता हो उसमें लाश्ट में छान लेके दो चुटकी मिला लीजिए दालचिनी का पाउडर अच्छा भी लगेगा आपको टेश्टी भी महसूस होगा आपको फायदा भी देगा दोस्तों तीन फायदा एक्स्ट्रा आपको मिलेगा एक नस्व में बहुत जल्दी दोस्तों चेंजिस होना सुरूगा याने फायदा होना सुरूगा दूसरा आपके स्कीन में दोस्तों फ जैसे मैं कई वीडियो में बताया हूँ कि सौप को अगर आप पानी में डाल के रात में रखते हो दो चमच और सुभा उबाल के पीते हो तो आप ऐसा कर लो दो चमच सौप और एक चमच धनिया इसको मिला के अच्छे से धोले और फिर इसको एक देट गलस पानी में डाल के रखें सुभा उबाले फर्मुला ओई रहेगा दोस्तों आप फोड़ा गुंगुने हालत में उसको एक कप सुभा पी लें या फिर उसमें दालचनी का पाउडर भी मिला के दोस्तों पी सकते हैं याने दोनों का लाब आपको मिल गया धनिया का जो लाब है वो भी मिल गया और सौब का जो दोस्तों लावे वो भी मिल गया इससे थंड़क भी दोस्तों मिलेगी और गर्मी के समय में फर्मुला बहुत ही कारगर है इसके साथ साथ जिनके पसीने में बहुत बदबू होती है सरीर थोड़े में ऐसा स्मेली हो जाता है कि आपको खुद को भी बुरा उनके लिए सबसे बेश्ट पर्मुला होता है कि सुभा सुभा कम से कम 15 ml 20 ml आमले का जूस प्योर जूस के साथ एक देट ग्लास पानी मिलाए और नॉर्माल पानी ही मिलानी है उसको दोस्तों सुभा खाली पे डपको लेनी है चाहें तो थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट भी मिल गया सर्क्तियों है दो मेहना अगर आप गर्मी में ंसे करते हो तो आपका ब्लैड प्यूरिफाइट होगा सरी डेटॉक्सीफाइड होगा स्कीन में ग्लॉ आएगा सरी मेल बिल्कुल खतम होगा जो पशीना भी आएगा ओव होन सवार भी नहीं तो एक पर अंदरं नी और बाहरी चीजने अगर दुर्स्त होता है तो दोस्तों यह अच्छी बाद भी हैँ खास करके जिनका हैर में समस्या मातक है नाखुन में समस्या है श्कीन में समस्या है वो बिल्कुल दोस्तों ठीक हो जाएगा इूरिन में अगर बनिंग है अगर पिसाब में जलन लगातार होती है तो दोस्तों आमले का जूस पिने से प्रॉब्लम दोस्तों सॉल्व हो जाती है साथ साथ जो लोग चाहते हो लौकी का जूस लौकी का जूस भी दोस्तों अल्टरनेट करके आप ले सकते हो जैसे आज आपने लौकी का जूस ले लिए 200 एमिल अगले दिन आप ले लिजिए आमले का जूस ऐसे अल्टरनेट करके पूरा गर्मी दोस्तों आप पी सकते हो याने दोनों का लाब दोस्तों आपको मिलेगा आमले का भी लाब होगा और साथ-साथ आपको लौकी के जोश का भी फायदा मिल जाएगा तो दोस्तों ये जो टिप्स का सिलसिला है ये आप ही लोगों के लिए है बहुत ज़्यदा परिशान हो वीडियो देखके आप इसका समाधान निकालो अगर उससे भी नहीं होती है जो किताब है उसको online Amazon से मंगाएं उसको आज referral किताब के तरह इस्तिमाल करें चाहें तो कोई knowledge आपको चाहिए कोई guideline चाहिए कोई advice चाहिए आप whatsapp हमें कर से 8800 403758 में या फिर 8826676303 में दोस्तों एक चीज़ याद रखो मेहनत आपी को करना है हर गंटे पानी जरूर पिया के glass और गरीवी में ऐसे भी दोस्तों नॉर्माल वाटर आप पीते रहो जिससे आपका सरीर में थंड़क रहे आखिर में एक बात दोस्तों कहना चाहूंगा अगर आप इतना ज़्यादा फेस कर रहे हो समस्य को कहीं आपकी कमर में calcification हो गया है disbulging हो गया है आपका disc बाहर आ रहा है spinal canal जो है narrow हो रहा है टांगे बिलकुल सुन पड़ रही है बहुत ज़्यादा severe pain हो रहा है static nerve आपका affected हो रहा है इसी तरीके से cervical spondylosis आपको है या फिर knee arthritis है ठीक नहीं हो पा रहा है तो आप एक या दो दिन के लिए यहाँ नौइडा नियूले पें क्लिनिक में आईए यहाँ पर हम आपको एक दो sitting treatment भी देंगे और आपको digitally जो तयार है हमारी training और treatment की pen drive और DVD जो भी दोस्ता अभी ले बूले इस तरीके से आप घर बैठके भी अपना दोस्त सक्सेस्फुली treatment कर सकते हो यहाँ ज़्यादा लंबा समय तक ना रहके अगर कोई हपता पंदरा दिन रहे पाते हो तो अच्छी बात है मगर मैं हमेशा जैसे कहता हूँ आप कोशिस करो अपने घर रहे के अपना हिपाजत करने के लिए और अपना जो problem है जो बीमारी है उसको दोस्तों ठीक करने के लिए एकी pressure ज़रूर सीखो home treatment एक बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों उसके लिए आपकी knowledge होना दोस्तों जरूरी है किताब का help लीजिए और मेरी जो practical training है, digital training उसको भी सीखो और अपने घर बेटके अपना और अपने परिवार समाज का दोस्तों ध्यान रखो दवाई से इसी तरीके से हम लोग दूर हो सकते तो आज दोस्तों इस वीडियो के इपे समाप्त करता हूँ फिर कोई नहीं जानकरी के साथ आता हूँ आप लोग के साथ रूबरू होनी के लिए पौदा जरूर दोस्तों लगाते रहो देखो कि इससे आपको अक्सिजन भी मिलेगा और आगे के पीडि के लिए भी दोस्तों अच्छी बात है थैंक यू बेरी मच जैहिं जै भारत